सुबह लगभग पाँच बजे का समय था। सर्दियाँ पूरे शबाब पर थीं। बहुत भयंकर ठंड थी। मानो सांस भी ना आ रही हो इतनी ठंड थी। बार बार बर्फीली हवाएँ चल रही थीं। जीव जंतु सब छुपे हुए ढककर सो रहे थे, गुजारा चला रहे थे। लेकिन वो उठा हुआ था, जग गया था। बदन पर सिर्फ़ इतने कपड़े थे कि किसी तरह बसंत ऋतु का सामना कर पाए या पतझड़ का सामना कर पाए। इतनी ठंड के लिए कपड़े नहीं थे। चेहरे पर एक पुराना सा कपड़ा लपेटा हुआ था, मैला सा कपड़ा लपेटा हुआ था, जिससे मुँह को उसने ढका हुआ था। शरीर उसका कांप रहा था, आँखों में नींद भरी हुई थी, लेकिन काम तो करना ही था। उसने अपनी रेड़ी को लिया और खींचने लगा। कुछ दूरी पर एक गोदाम था, वो वहाँ पर चला गया। वहाँ पे एक ट्रक में से सामान उतर रहा था और वो काम पर लग गया। उस भारी बोझ को अपनी ठेली पर ढोके और सुबह पाँच बजे से उसने काम करना शुरू कर दिया। जब शरीर में ताकत थोड़ी कम हो जाती, वो मंत्र जपने लगता, भगवान को याद करने लगता और एक नई ऊर्जा उसे मिल जाती। इस तरीके से वो अपना काम करते जा रहा था। घंटों बीत गए, वो काम करता रहा, मेहनत करता रहा, बिना अपने शरीर का सोचे, बिना किसी चीज का सोचे। इतनी सर्दी भी उसके शरीर पर से पसीनों को रोक नहीं पा रही थी, तर तर करके पसीने बहे जा रहे थे। उस दिन उसको ज्यादा पैसे की जरूरत थी। पिछली रात को उसने अपने बच्चों से वादा किया था। बच्चे उसके पीछे पड़ गए कि आज के दिन उनको समोसे भी खाने और गुलाब जामुन भी खाने हैं, वो भी गर्मा गर्म। कमाता वो सिर्फ इतना था कि दो वक्त तक किसी तरीके से बहुत मुश्किलों में गुजारा हो पाए, तो भी वो अपने बच्चों को मना नहीं कर पाया। उसके बच्चे बार बार उससे कुछ मांगते भी नहीं थे। आज उसको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी थी, शाम तक किसी तरह इतना पैसा इकट्ठा कर लेना था कि वो थोड़े थोड़े स्वादिष्ट व्यंजन अपने घर ले जाए। दिन के समय जब भी वो मेहनत करते हुए थक जाता, नीरस हो जाता, परेशान हो जाता, वो अपने बच्चों के चेहरे को याद कर लेता, उनके बारे में सोच लेता और फिर से काम पर लग जाता। मेहनत करते करते शरीर को तोड़ते तोड़ते सुबह से शाम हो गई और अचानक से वो लेनदार आ गया। कुछ महीने पहले उसकी बीवी बहुत बीमार पड़ गई थी, जान पर ही बनाई थी। बड़ी मुश्किल से कर्जा ले लेकर उसका इलाज करवाया, दवाई कराई। अब वो पहले से तो सही थी लेकिन काम नहीं कर पा रही थी। उसकी नौकरी भी छूट गई थी। सारा बोझ इसके कंधों पर आ गया और साथ ही ये कर्जा भी चढ़ गया। उस लेनदार को देखते ही ये घबरा गया, क्या करूँ, कैसे मना करूँ। वो आते ही इसके सिर पर चढ़ गया, बदतमीजी करने लगा और जहाँ इसने मना करा, थोड़ी सी मोहलत मांगी, वो इसको जलील करने लगा, चीखने लगा, चिल्लाने लगा। अपने आत्मसम्मान पर चोट खा के किसी तरह इसने उसको मनाया, कुछ दिन के लिए और टाला। अपने बच्चों की खातिर वो झुक गया।
सब सह लिया और मेहनत करता रहा। इस तरीके से मेहनत करते करते रात हो गई, बहुत समय बीत गया, खाने का समय भी चला गया। अचानक से उसको एहसास हुआ कि बच्चे घर में बहुत भूखे होंगे। सब सामान समेटा, ठेला खाली करा और घर की तरफ बढ़ गया। जल्दबाजी में बहुत थका हुआ, हारा हुआ वो उस मिठाई की दुकान पर पहुंच गया जो उसके घर के पास पड़ती थी। वहां जाके उसने कुछ समोसे खरीदे, गुलाब जामुन खरीदे, पर पैसे कम पड़ रहे थे। खुद के लिए तो उसने कुछ भी नहीं लिया और अपनी बीमार बीवी को जो पहले से ही बहुत परेशान थी उसको वो निराश नहीं करना चाहता था, लेकिन तो भी दो रुपए कम पड़ रहे थे। सामान उसने पूरा ले लिया। लेकिन भला हो किस्मत का कि दुकानदार ने जल्दबाजी में अपने आदमी को जल्दी करने के लिए कहा और उस आदमी ने दो रुपए छोड़ के वो सामान इसे दे दिया। सामान लेकर वो अपने घर की तरफ बढ़ चला। रेलवे लाइन के किनारे एक छोटी सी झुग्गी थी उसकी। झुग्गी में दरवाजा भी नहीं था, एक पुराने कपड़े से ढकी हुई थी। उसने उस कपड़े को ऊपर उठाया और उसके बच्चे खुशी से चहचहा उठे, प्रसन्न हो गए, दौड़कर उसके पास आ गए और जो थैले में से मध्यम मध्यम धुआं उठ रहा था, खुशबू आ रही थी, उससे उनकी भूख और उत्तेजित हो गई। वो बहुत खुश हो गए। जल्दी जल्दी में उस आदमी ने उस थैले में से प्लेटें निकाली, उसमें समोसे रखे, गुलाब जामुन रखे दोनों में, और अपने बच्चों को दे दिए, फिर अपनी बीवी को दे दिया। बीवी ने पूछा, आप क्यों नहीं खा रहे, आप भी तो ले लो। तो वो मुस्कुराकर बोला कि मुझे बहुत भूख लग रही थी, मैं वहीं पर बहुत सारा खाया है, अब खाने की कोई गुंजाइश नहीं है। बीवी और बच्चों ने खुश होकर वो गर्मा गर्म समोसे खाए, गुलाब जामुन खाए। एक प्रसन्नता का माहौल बन गया, मानो कोई जलसा हो, कोई त्योहार हो। ऐसा मौका उन्हें बार बार नसीब नहीं होता था। खा पी के सब चैन से सो गए। भूखे पेट नींद कहाँ आती है, खासकर पूरे दिन मेहनत करने के बाद। तो वो आदमी सो नहीं पा रहा था। जब सब सो गए वो चुपचाप उठा। कोने में एक मर्तबान रखा था, एक बर्तन रखा था, उसमें कुछ रोटियां रखी थी, उन रोटियों को उठाया, थोड़ा सा आम का अचार लिया। और ये साधारण सा खाना भी ऐसा लग रहा था मानो कोई बहुत बड़ा व्यंजन हो, कोई बहुत अच्छा व्यंजन हो, क्योंकि मेहनत और भूख खाने में अपने आप स्वाद को भर देती है। चैन से कुछ रोटियां खाई, अपने बच्चों की तरफ देखा, बीवी की तरफ देखा, मुस्कुराया, खुशी का एहसास किया, अपनी उस विजय को अनुभव किया कि उसने अपना वादा निभाया, बच्चों और बीवी को खुशी दी। भगवान का भी उसने शुक्रिया अदा करा कि उन्होंने भी उसका साथ दिया, उस लेनदार को वापस भेज दिया और वो दो रुपए भी माफ हो गए। ये सोचते हुए, मुस्कुराते हुए चैन से उसने अपने तन के ऊपर रजाई ली और सो गया। कुछ ही क्षण लगे उसके थके हुए शरीर को नींद आने में और वो एक सपनों की दुनिया में खो गया। दोस्तों, इस दुनिया में बहुत से संघर्ष हैं, बहुत परेशानियां हैं, बहुत दुख हैं, जिसे हम और आप महसूस नहीं कर पा रहे, क्योंकि हमें वो अनुभव नहीं करने पड़ रहे।
हमें वो जीवन देखने को ही नहीं मिल रहा, इसलिए मैं आपको उस जीवन के दर्शन करा रहा हूं। शायद ये छोटी छोटी चीजें हमारे लिए इतनी बड़ी नहीं है, लेकिन किसी के लिए ये बहुत बड़ी भी है। इस कहानी को सुनाने का मकसद सिर्फ इतना है, आपको एहसास दिलाना कि जीवन में जो कुछ भी आपको मिला है वो भी बहुत है, वो कम नहीं है। अनगिनत लोग उसको पाने के लिए भी संघर्ष कर रहे हैं। जो चीज आपको रोज मिल रही है, शायद उसको पाने के लिए लोग महीनों तक संघर्ष करते हैं। हमें उसकी कीमत का अंदाजा ही नहीं है। हम तो सिर्फ उन लोगों के जीवन में झांकते हैं जो हमसे ऊपर होते हैं, जिनको हमसे ज्यादा मिला होता है। इसलिए जो हमें मिला है हम उसका मूल्य लगा ही नहीं पाते, वो भी अमूल्य है। तो दोस्तों, जो भी आपको मिला है इस जीवन में, जो भी अच्छी चीजें मिली हैं, सहूलियतें मिली हैं, लग्जरीज मिली हैं, उनकी वैल्यू करो, उनका सम्मान करो, उनके लिए अच्छा महसूस करो, उस ऊपर वाले का शुक्रिया अदा करो कि आपको वो मिला है। आप इतने लकी हो, इतने प्रिविलेज्ड हो। ना शुक्रिया मत बनो। और दोस्तों, इसके साथ एक और छोटी सी सीख है, पूरे दिन अपने कर्म करो, सुबह से रात तक कर्म करो निष्ठा के साथ, और उसके बाद किसी चीज की परवाह मत करो। अगर आपने निष्ठा के साथ अपने कर्म किए तो आपने उस दिन को जीत लिया है, आप विजयी हो। उसके बाद आपने सिर्फ चैन से सोना है, अगले दिन के लिए अपने शरीर को तैयार करना है। कोई परवाह, कोई टेंशन, कोई दुख साथ में लेकर मत सो। आपने जो किया सही किया, बहुत किया, बस इतना काफी है, और चैन की नींद लो। फिर से अगले दिन उठना और अपने कर्म करने पर लग जाना, बिना डरे, बिना रुके, बिना परवाह किए। Thank you दोस्तों।